करवा चोट के पीछे कौन सी पौरानिक कथा है आए उसे विस्तार से जानते हैं करवा नाम की एक पती वरता महिला थी उनका पती एक दिन नदी में अश्नान करने गया और नहाते समय एक मगरमच ने उसका पैर पकड़ लिया उसने अपनी पतनी करवा को मदद के लिए बुल करवा ने यमराज से कहा कि इस मगरमच ने मेरे पती के पैर पकड़ लिये थे इसलिए आप अपनी सक्ती से इसे मित्यू डंदे और नरक में ले जाए यमराज ने कहा कि अभी इसकी मित्यू की आयू बची हुई है इसलिए मैं इसे मित्यू डंद नहीं दे सकता यमराज की बात पर करवा ने कहा कि अगर आप मगर को मार कर मेरे पती की चिरायू होने का बरदान नहीं देंगे तो मैं अपने तपोवल से आपको ही नस्ट कर दूँगी। चितरगुप्त ने कहा कि जिस तरह से तुम अपने तपोवल से अपने पती के प्रानों की रक्षा की है उससे मैं प्रशन नहीं। अपने सुहाग की रक्षा के लिए करवाचत का व्रत की सुरुआत की थी। इसके बाद इस व्रत को भगवान स्री क्रिश्न के कहने पर द्रोपती ने भी किया था। जए श्री कृष्णा झाल